टेस्टी और हेल्दी से नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक कप हमने लिया है कच्चा चावल। तो इस कच्चे चावल को हम धो लेते हैं। इसे करीब हम दो से तीन बार पानी से धोएंगे। तो इसे अच्छी तरह से इस तरह से रगड़ते हुए आप धो लें। इसका इस पानी को हम फेंक देते हैं। तो दो से तीन बार हमने अच्छी तरह से इसे धो लिया है। अब हम इसमें डाल लेते हैं गर्म पानी और इसे एक घंटे के लिए सोक करने के लिए रख देते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो इसे चार से पाँच घंटे के लिए आप सोक करने के लिए रख सकते हैं, नहीं तो आप एक घंटे के लिए गर्म पानी में से सोक कर लें। चटनी बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है तीन चम्मच चने की दाल, तीन चम्मच मूंगफली। इन दोनों को हमें रोस्ट कर लेना है। तो इसे फ्रेंड्स लगातार चलाते हुए आपको पकाना होगा। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो ये बाहर से जल जाएगा, अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। तो आप इसे मीडियम लो फ्लेम पे पकाएं, जिससे कि बिल्कुल इसका कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारे जो मूंगफली और चने की दाल है वो अच्छी तरह से भून चुकी है। अब हम इसे साइड में निकाल के रख लेते हैं, ठंडा कर लेते हैं। इसे हमने चटनी जार में डाल लिया है। चार से पाँच लहसुन की कलियाँ डालेंगे, एक हरी मिर्च डाल लेते हैं, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे ग्राइंड कर लेते हैं। हमें इसका बिल्कुल स्मूथ पेस्ट तैयार करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे चटनी के लिए तड़का बनाने के लिए हमने एक चम्मच ऑयल को गर्म किया है, आधा छोटा चम्मच राई डालेंगे, एक कटी हुई हरी मिर्च, कड़ी पत्ता डाल लेते हैं और अब हम गैस को बंद कर लेंगे। इस गर्मा गर्म तड़के को हम चटनी में इस तरह से डाल लेते हैं। फ्रेंड्स, ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, एक बार आप इसे ज़रूर बना करके ट्राई कीजिएगा। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ हमारे जो चावल है हमने इसे सोक करने के लिए रखा था एक घंटे के लिए, ये अच्छी तरह से इस तरह सोक हो चुकी है। ये देखिए चावल अच्छी तरह से आसानी से टूट रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका एक्स्ट्रा पानी हम निकाल लेते हैं, चावल को हम डाल लेते हैं ग्राइंडिंग जार में। फ्रेंड्स, बीच बीच में थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये हमारा चावल का बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो गया है। इसमें हम डाल लेंगे दो उबले हुए आलू। तो उबला हुआ आलू हम इसमें डाल रहे हैं, जिससे कि ये नाश्ता जो है ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा और टेस्टी बनेगा। इसे हमने फिर से ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका जो पेस्ट है ना बहुत ही स्मूथ सा बन के तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, अब हम इसमें डाल लेते हैं कुछ वेजिटेबल्स। तो आपके पास जो भी वेजिटेबल्स हो उस हिसाब से आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ एक कटा हुआ प्याज लिया है, एक कटी हुई हरी मिर्च, कटा हुआ टमाटर डाल लेते हैं, कटा हुआ कैप्सिकम डालेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे गाजर का यूज़ कर सकते हैं।
स्वाद अनुसार नमक डाल लेते हैं और अब हम इसमें कुछ मसाले डाल लेते हैं। तो यहाँ पे आधा छोटा चम्मच जीरा हमने ले लिया है। अब डाल लेते हैं आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये हमारा जो बैटर है बहुत ही कलरफुल लग रहा है। इसमें आप अपनी पसंद से वेजिटेबल्स डाल सकते हैं और जो हमने वेजिटेबल्स यूज़ किया है अगर आपके पास नहीं है तो सिंपली आप प्याज और टमाटर भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ हमने जो उबला हुआ आलू डाला है ना, उससे इस नाश्ते का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही जालीदार सा और सॉफ्ट सा ये नाश्ता बन के तैयार होता है। अच्छी तरह से ये मिक्स हो चुका है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तवे को हमने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। ऑयल हम इसमें ग्रीस कर लेते हैं और अब हम इसमें छोटे-छोटे से इस तरह से पैनकेक्स बना लेते हैं। ये देखिए, तो हमने छोटा-छोटा यहाँ पे बना के तैयार किया है। आप चाहे तो इस नाश्ते को थोड़ा बड़े साइज़ में बना सकते हैं। तो जब ये हल्का पक जाएगा तो इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इस तरह से पलट लेते हैं। दूसरी तरफ भी इसे सिकने देंगे। फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया है, दोनों तरफ से अच्छी तरह से पक चुका है। चटनी भी तैयार है, नाश्ता भी तैयार है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। तो इस टेस्टी नाश्ते को हमने चटनी के साथ सर्व कर लिया है और ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट तैयार हुआ है। ये देखिए, सब्जियों से बिल्कुल भरपूर, कम ऑयल में बना हुआ बहुत ही हेल्दी टेस्टी कच्चे चावल की नाश्ते की रेसिपी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये चटनी के साथ ये कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये kache chawal ki recipe? अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन ज़रूर दबाएं।